नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Easy Naukri चैनल पर। दोस्तों 2020 की सभी परीक्षाओं में पूछी गई करंट अफेयर Part 14, Part 1 से 13 तक अगर आपने नहीं देखी है तो इस वीडियो के ऊपर राइट टॉप कॉर्नर पर आई बटन दे रखा, क्लिक करके देख सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं दोस्तों। दोस्तों अप्रैल 2020 में यूनेस्को की विश्व धरोहर समिति के 44वें सत्र को स्थगित कर दिया गया। इस सत्र की बैठक किस देश में प्रस्तावित थी? तो दोस्तों यूनेस्को की जो बैठक है 44वीं, याद रखना संस्करण इंपॉर्टेंट होता है, तो 44वें संस्करण की जो बैठक थी वो दोस्तों चीन में होनी थी, लेकिन कोरोना वायरस का उद्गम था चीन देश में, तो दोस्तों इस लिहाज से यूनेस्को की जो बैठक है वो स्थगित कर दी गई, जो कि चीन के चीन के फुजो, जो कि फुजियान प्रांत में पड़ता है, यहाँ ये बैठक होनी थी और ये कैंसिल कर दी गई ये बैठक 44वें सत्र की 2020 में। तो दोस्तों अगर मैं बात करूँ 43 में, यानी कि पिछली साल 2019 में कहाँ हुई थी, तो दोस्तों अजरबैजान की राजधानी बाकू में 43वें सत्र की बैठक हुई थी और 44 में 2020 की बैठक होनी थी चीन में, जो कि कैंसिल हो गई, याद रखिएगा। तो दोस्तों अगर मैं बात करूं प्रस्तावित स्थल कौन सा था चीन का, तो चीन का फ्यूजो, ये फिजुआन प्रांत में पड़ता है चीन का। और 45 में जो 2021 में होगी वो टू बी अनाउंस्ड है, याद रखिए, अभी इसकी घोषणा नहीं करी गई यूनेस्को ने। यूनेस्को की स्थापना कब हुई? तो दोस्तों 16 नवंबर 1945 को यूनेस्को की स्थापना हुई। इसका मुख्यालय पेरिस में। करंटली इसकी जो हेड है, सेक्रेटरी जनरल है, ऑद्रे अजूले हैं, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। दोस्तों अगर आप हमारे Easy Naukri यूट्यूब चैनल पर नए हैं, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए, साथ के साथ बेल आइकॉन ज़रूर क्लिक करिए, जिससे कि हमारी रेगुलर नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। अगर इस वीडियो की पीडीएफ चाहिए दोस्तों तो Telegram चैनल ज़रूर ज्वाइन कर लेना, इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, अप्रैल 2020 में किस भारतीय को जापान के प्रतिष्ठित 25वें निक्केई एशिया पुरस्कार 2020 प्रदान किए जाने की घोषणा की गई? तो दोस्तों ये जो घोषणा की गई, आप फोटो देख सकते हैं, इनका नाम है टी प्रदीप। तो डॉक्टर टी प्रदीप को 25वां निक्केई एशिया पुरस्कार 2020 मिला, याद रखेगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। एसएससी जेई एग्जाम में पूछा गया और कई बार ये एग्जाम में, में पूछा जाता है। 2019 की परीक्षा ले ली है तो दोस्तों उसमें 24वां निक्केई एशिया पुरस्कार पूछा गया है और अब 2020 की परीक्षा है तो 25वां निक्केई एशिया पुरस्कार जरूर पूछा जाएगा। ये मिला है डॉक्टर टी प्रदीप को, याद रखिएगा। तो दोस्तों अगर मैं बात करूं तो जो डॉक्टर टी प्रदीप हैं जो कि भारत के हैं, इन्हें किस क्षेत्र में मिला है? तो साइंस एंड टेक्नोलॉजी, विज्ञान और प्रौद्योगिकी क्षेत्र में डॉक्टर थल्लपी प्रदीप को, जो भारत से संबंधित है, इन्हें मिला है, याद रखिएगा। ये आईआईटी मद्रास से संबंधित है। अगर मैं संस्कृति, कल्चर एंड कम्युनिटी की बात करूं तो इसमें रामप्रसाद कदेल जो कि नेपाल देश से आते हैं, उन्हें मिला है। आर्थिक और व्यवसायिक नवाचार में बात करूं तो एंथनी टैन मलेशिया के हैं और टैन होई लिंग मलेशिया के हैं, इन्हें मिला है। तो बेसिकली हमें केवल ये याद रखना है किस भारतीय को मिला है, तो दोस्तों थल्लपी प्रदीप को साइंस एंड टेक्नोलॉजी में मिला है, याद रखिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, हाल ही में भारतीय रिजर्व बैंक या Rbi के किस पूर्व गवर्नर को अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष आईएमएफ के बाहरी सलाहकार समूह का सदस्य बनाया गया है? तो दोस्तों ये बनाया गया है रघुराम राजन, जो कि Rbi के पूर्व गवर्नर हैं, याद रखिएगा। और दोस्तों ये घोषणा की गई। आईएमएफ की जो प्रमुख हैं उनका नाम है क्रिस्टालिना जॉर्जीवा, याद रखिएगा। तो दोस्तों इसका उद्देश्य क्या था बाहरी सलाहकार समूह के गठन का? तो दोस्तों कोविड नाइन्टीन महामारी के कारण उत्पन्न संकट को लेकर उठाए जाने वाले कदमों समेत विश्व भर में हो रहे बदलाव व नीतिगत मुद्दों पर अपनी राय आईएमएफ प्रमुख को देने के लिए। तो इसमें किसका चयन किया गया है, किसे सदस्य बनाया गया है? तो भारत के Rbi के पूर्व गवर्नर रघुराम राजन को, याद रखेगा। और रघुराम राजन वर्तमान में शिकागो यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर के रूप में कार्यरत हैं। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, याद रखेगा। दोस्तों कोई मुझे बता सकता है आईएमएफ का हेडक्वार्टर कहाँ स्थित है? तो कमेंट में जरूर बताएं। आईएमएफ की जो चेयरमैन है या सेक्रेटरी हैं क्रिस्टीना जॉर्जिवा, याद रखेगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। 2020 में अंतर्राष्ट्रीय शतरंज महासंघ द्वारा किसे भारत का छियासठवां शतरंज ग्रैंड मास्टर नियुक्त किया गया? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो दोस्तों भारत के छियासठवें ग्रैंड मास्टर कौन बन गए हैं? तो दोस्तों ये बन गए जी आकाश, याद रखिएगा। ये बेसिकली तमिलनाडु राज्य से आते हैं और इसकी जो घोषणा की थी वो फिडे ने की थी। इसकी फुल फॉर्म क्या होती है? अंतर्राष्ट्रीय राष्ट्रीय शतरंज महासंघ, याद रखिएगा। तो जी आकाश भारत के छियासठवें शतरंज ग्रैंड मास्टर नियुक्त हो गए हैं, याद रखिएगा। अगर इन्हें फिडे रेटिंग में बात करूं ओवरऑल तो इनकी चौबीस सौ पचानवे आती है इनकी टोटल रेटिंग, ठीक है। भारत के प्रथम शतरंज ग्रैंड मास्टर कौन थे? तो वो थे विश्वनाथ आनंद, याद रखिएगा, जो कि वर्ष उन्नीस सौ अट्ठासी में बने थे। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है फीफा महिला विश्व कप 2023 का आयोजन किन दो देशों में किया जाएगा? तो दोस्तों ये जो देश हैं ये है ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड। इन दो देशों में फीफा महिला विश्व कप 2023 का आयोजन होगा। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट दोस्तों, याद रखेगा। अगर मैं फीफा पुरुष विश्व कप की बात करूं तो दोस्तों वो होगा 2022 में। कई बार ये क्वेश्चन पूछा भी गया है। तो दोस्तों ये होगा कतर की राजधानी दोहा में, याद रख, कतर देश है उसकी राजधानी दोहा है और यहीं फीफा पुरुषों का विश्व कप होगा 2022 में। और महिला विश्व कप होगा 2023 में किन दो देशों में दोस्तों? ये होगा ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड में, याद रखेगा। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। इसकी घोषणा 25 जून 2020 को कर दी गई थी और इसकी जो मेजबानी है वो मतदान वोटिंग पड़ी थी उसके आधार पर ये इस ऑस्ट्रेलिया न्यूजीलैंड में ही की गई है, याद रखेगा। इसमें जो टोटल टीम भाग लेंगी महिला विश्व कप में तो दोस्तों बत्तीस टीम भाग लेंगी, याद रखेगा। करंटली फीफा के प्रेसिडेंट कौन है? तो वो ज्ञानी इन्फेंटिनो है, याद रखेगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है पहली, पहले खेलो इंडिया विंटर गेम 2020 का उद्घाटन भारत के किस राज्य में किया गया? तो दोस्तों ये जो उद्घाटन किया गया ये भारत के जम्मू कश्मीर राज्य में, यानी कि यूनियन टेरिटरी जम्मू कश्मीर में किया गया। Very very important, Jammu Kashmir के गुलमर्ग क्षेत्र में, याद रखिएगा, गुलमर्ग में पहले खेलो इंडिया विंटर गेम 2020 का उद्घाटन किया गया। तो दोस्तों पहले खेलो इंडिया विंटर गेम थे इसलिए बहुत महत्वपूर्ण एग्जाम में पूछा जाएगा। और इसका उद्देश्य क्या था? तो शीतकालीन खेलों के संवर्धन हेतु पहला, पहला संस्करण था, क्योंकि पहली बार आयोजित हुए थे, याद रखेगा। और इसमें जो बाजी मारी थी वो जम्मू कश्मीर ने ही बाजी मारी थी, 26 गोल्ड जीते थे, याद रखेगा। तो खेलो इंडिया विंटर गेम्स हुए थे गुलमर्ग में, याद रखेगा। और जम्मू कश्मीर और लद्दाख यूनियन टेरिटरी कब बने? तो दोस्तों 31 अक्टूबर 2019 इसको बने, याद रखेगा। दोस्तों कोई मुझे बता सकता है जम्मू कश्मीर और लद्दाख के लेफ्टिनेंट गवर्नर कौन है? तो कमेंट में जरूर बताएं। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, महिलाओं की प्रतिष्ठित शतरंज प्रतियोगिता केन्स कप 2020 का खिताब किसने जीता? तो दोस्तों ये जीता कोनेरू हम्पी ने, याद रखिएगा। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों, यूपी क्लर्क में पूछा जा चुका है। ये जीता था महिला कप, इसका नाम था केन्स कप 2020, कोनेरू हम्पी ने, जो कि भारतीय महिला हैं, शतरंज से संबंधित है। एग्जाम में दिल्ली पुलिस में ये भी पूछा गया था जो कोनेरू हम्पी हैं वो किस खेल से संबंधित है? तो दोस्तों शतरंज से संबंधित है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो इसका आयोजन स्थल कहाँ था? तो Saint Louis chess club, Saint Louis Missouri, संयुक्त राज्य अमेरिका में इसका आयोजन स्थल था। विजेता कौन बनी? कोनेरू हम्पी बनी। किसे हराया? उपविजेता जू वेंजुन को हराया, याद रखेगा। और इसमें करीब इन्हें जो पैसे मिले थे वो एक लाख अस्सी हज़ार यूएस डॉलर इन्हें पुरस्कार राशि मिली थी। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अगले क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। 2020 में पहला यरूशलेम मुंबई महोत्सव का आयोजन कहाँ हुआ था? दोस्तों ये पहला यरूशलेम जेरूशलेम मुंबई महोत्सव था, इसलिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो ये जो हुआ था दोस्तों, ये हुआ था मुंबई में, याद रखिएगा। कहाँ हुआ था? मुंबई, महाराष्ट्र में, याद रखिएगा। इसका उद्देश्य क्या था? दोनों शहरों यानी कि मुंबई और यरूशलेम के मध्य विशेष संपर्क का प्रदर्शन और भारत तथा इजराइल के मध्य संबंधों का प्रोत्साहन देना था। और ये जो सम्मेलन हुआ था मुंबई में हुआ था, याद रखिएगा। महाराष्ट्र के सीएम है उद्धव ठाकरे और यहाँ के राज्यपाल हैं भगत सिंह कोश्यारी, याद रखिएगा। भगत सिंह कोश्यारी महाराष्ट्र के साथ साथ गोवा के भी राज्यपाल है, ये जरूर याद रखना। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। फरवरी 2020 में भारत और एवं किस देश के मध्य संयुक्त सैन्य अभ्यास अजय वारियर संपन्न हुआ? तो दोस्तों ये जो हुआ ये यूनाइटेड किंगडम के मध्य हुआ, याद रखिएगा। ये पूछा भी गया है यूपी पीसीएस एआरओ परीक्षा में। तो ये भारत और यूनाइटेड किंगडम के बीच अजय वॉरियर संपन्न हुआ था। कहाँ हुआ था दोस्तों? सेल्सबरी मैदान में, जो कि यूनाइटेड किंगडम में स्थित है। और ये जो अभ्यास का पांचवा संस्करण था, ये भी आपको याद रखना है। और दोस्तों ये एक चीज़ और याद रखना है, यूनाइटेड किंगडम और भारत में एक और अभ्यास हुआ था वायुसेना का, इसका जो नाम था वो था इंद्रधनुष नाम, याद रखिएगा। ये भी यूपी पुलिस में, ये दिल्ली पुलिस के एग्जाम हो रहे हैं दोस्तों, उसमें पूछा गया है इंद्रधनुष जो अभ्यास था वो भारत और यूनाइटेड किंगडम के बीच हुआ। कहाँ हुआ? इंग्लैंड में ही हुआ, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, भारत और बांग्लादेश संयुक्त अभ्यास संप्रीति नाइन 2020 का आयोजन भारत के किस राज्य में आयोजित होगा? तो दोस्तों दो चीज आपको याद रखनी है, संप्रीति किन दो देशों के बीच हुआ है? संप्रीति हुआ है भारत और बांग्लादेश के बीच, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन ये बनेगा कि ये भारत के किस राज्य में आयोजित हुआ? तो दोस्तों ये मेघालय में आज आयोजित हुआ। मेघालय का एक क्षेत्र है उमरोई, ठीक है, याद रखिएगा। उमरोई ये आयोजन स्थल था और यहीं भारत बांग्लादेश संयुक्त सैन्य अभ्यास संपन्न हुआ, याद रखिएगा। 3 से 16 फरवरी 2020 के मध्य हुआ था और इसका जो उद्देश्य है वो संप्रीति नाइन का उद्देश्य पर्वतीय और जंगली स्थानों के लिए आतंकवाद रोधी प्रशिक्षण प्रदान करना। और दोस्तों एक्सरसाइज हमेशा एग्जाम में पूछी जाती है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, फरवरी 2020 में राष्ट्रीय जल सम्मेलन या नेशनल वाटर कॉन्क्लेव का आयोजन कहाँ हुआ? Very very important question, Delhi police में पूछा जा चुका है। ये हुआ था मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में, याद रखिएगा। इसकी अध्यक्षता किसने करी थी? तो दोस्तों राजेंद्र सिंह ने करी थी। राजेंद्र सिंह को भारत के जल पुरुष भी कहा जाता है, याद रखिएगा। भारत में जल पुरुष किसे कहा जाता है? तो राजेंद्र सिंह को कहा जाता है। स्टेटिक जीके का सवाल है, पूछा भी गया कई बार। तो इन्होंने राष्ट्रीय जल सम्मेलन की अध्यक्षता करी। आयोजन स्थल था भोपाल, मध्य प्रदेश की राजधानी, याद रखिएगा। और जब उद्घाटन इसका हुआ था तो उस समय तत्कालीन मुख्यमंत्री थे कमलनाथ, याद रखिएगा। अब कौन है मुख्यमंत्री मध्य प्रदेश के? तो वो है शिवराज सिंह चौहान, याद रखिएगा। और गवर्नर कौन है यहाँ की? आनंदीबेन पटेल, याद रखिएगा। और इसके जो संबोधन करता है वो प्रदेश के जल संसाधन मंत्री सुखदेव पांसे थे और जल पुरुष राजेंद्र सिंह थे। और अध्यक्षता किसने करी? राजेंद्र सिंह ने करी, याद रखिएगा। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, हाल ही में किस देश ने सतत खाद्य सुरक्षा के क्षेत्र में कार्य करने वाली संस्थाओं के लिए फूड प्लेनेट प्राइज नाम से एक मिलियन डॉलर के पुरस्कार की घोषणा की है? तो दोस्तों किसने की है? ये की है स्वीडन ने, याद रखिएगा। कहाँ पर की है? स्वीडन की जो राजधानी है वो स्टॉकहोम है, जहाँ दोस्तों नोबेल के पुरस्कार दिए जाते हैं स्टॉकहोम में, शांति को छोड़ के, क्योंकि शांति का जो नोबेल पुरस्कार है दोस्तों वो मिलता है नॉर्वे की राजधानी ओस्लो में। बाकी जितने भी नोबेल के पुरस्कार होते हैं वो स्टॉकहोम में ही दिए जाते हैं, याद रखिएगा। और यहीं पर ही फूड प्लेनेट प्राइज नाम से एक मिलियन डॉलर के पुरस्कार की घोषणा की गई, याद रखिएगा। और दोस्तों बेसिकली इसमें एक मिलियन डॉलर के दो पुरस्कार दिए जाएंगे, वर्तमान में व्यापक कार्य के लिए दिए जाएंगे और अभिनव पहल के लिए जो वैश्विक खाद्य क्षेत्र को बदल सके उस क्षेत्र में ये दिए जाएंगे। तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। स्वीडन ने हाल ही में अनाउंस किया कि फूड प्लेनेट प्राइज जो प्राइज है वो एक मिलियन डॉलर के पुरस्कार की घोषणा ये स्वीडन देश के द्वारा की गई। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, मार्च 2020 में नासा के मंगल मिशन मार्स 2020 के रोवर को क्या नाम दिया गया था? तो दोस्तों हाल ही में नासा द्वारा मंगल सॉरी मिशन मार्स भेजा गया था मंगल मिशन पर। तो दोस्तों उसके रोवर का क्या नाम था? उसके रोवर का नाम था परसिवरेंस, याद रखिएगा। तो दोस्तों इसका नामकरण किसने किया था? तो एक छात्रा थी सातवीं क्लास की, इनका नाम था अलेक्जेंडर मायर, इन्होंने नाम रखा था परसिवरेंस, याद रखिएगा। बेसिकली एक प्रतियोगिता होती है जो रोवर को नाम दिया जाता है उसकी प्रतियोगिता रखाई जाती है नासा में। तो नासा की सातवीं कक्षा की छात्र सेलेक्ट किया था, उन्होंने जो नाम दिया था अलेक्जेंडर मायर है इनका नाम, इन्होंने नाम दिया था परसिवरेंस रोवर का नाम, याद रखिएगा। मिशन का नाम क्या है नासा का? मार्स 2020 है। और दोस्तों रोवर का नाम है परसिवरेंस। इसका उद्देश्य है मंगल पर प्राचीन जीव के जीवन के चिन्ह खोजना और पृथ्वी पर लाने हेतु चट्टान एवं मिट्टी के नमूने इकट्ठे करना। इसकी प्रक्षेपण तिथि कब थी? 30 जुलाई 2020 को मंगल ग्रह के लिए भेजा गया और प्रक्षेपण स्थल था इसका Cape Canaveral air force station Florida.
और रॉकेट किससे भेजा गया था दोस्तों? ये U L A Atlas V five forty one rocket से भेजा गया था। मंगल पर कब उतरेगा? ये उतरेगा 18 फरवरी 2021 में, अगली साल उतरेगा, याद रखिएगा। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फैक्ट। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, कैटरीना सकेला रोपालाऊ, आप फोटो देख सकते हैं कैटरीना सकेला। तो आप केवल कैटरीना सकेला याद रखिएगा, ये किस देश की पहली महिला राष्ट्रपति निर्वाचित हुई हैं, क्योंकि पहली महिला बनी है इसलिए इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों ये बनी है यूनान की, ठीक है। यूनान को इंग्लिश में क्या कहते हैं? ग्रीस, याद रखिएगा। तो ग्रीस की पहली महिला राष्ट्रपति बनी है कैटरीना सकेला, याद रखिएगा। और दोस्तों इनकी जो पॉलिटिकल पार्टी है वो किसी पॉलिटिकल पार्टी से संबंधित नहीं है। ये यूपीपीएससी बीओ एग्जाम में भी पूछा जा चुका है। ये किसी पॉलिटिकल पार्टी से संबंधित नहीं है। और दोस्तों निर्दलीय ये जीती हैं, याद रखिएगा। और पहली बार महिला राष्ट्रपति बनी है ग्रीस की, याद रखिएगा। इनका नाम है कैटरीना सकेला रोपलाऊ, याद रखिएगा। और दोस्तों यूनान ग्रीस की जो पार्लियामेंट है उसने इन्हें चुना, इन्होंने मार्च 2020 में शपथ ली और ये यूनान की यानी कि ग्रीस की राष्ट्रपति निर्वाचित होने वाली पहली महिला है, याद रखिएगा। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, किस देश ने सबसे शक्तिशाली ओजोन क्षयकारी रसायनों में जो एक हाइड्रोक्लोरोफ्लोरोकार्बन S C F C one forty one B को पूरी तरह समाप्त करने में सफलता प्राप्त की है? तो दोस्तों ये की है भारत देश ने, याद रखिएगा, ठीक है। इसका जो कार्यान्वयन है वो ओजोन डिप्लीटिंग सब्सटेंस यानी कि विनियमन और नियंत्रण संशोधन नियम 2019 के तहत ये किया और ये एक तरह का ओजोन क्षयकारी रसायन है और भारत ने ये उपलब्धि प्राप्त की इसे पूरी तरह समाप्त करने में। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, ईरान ने अपनी लघु दूरी तक मार करने वाली किस मिसाइल का खुलासा किया? तो दोस्तों ईरान ने अभी लघु दूरी तक मार करने वाली ये मिसाइल लॉन्च की, इसका नाम है राड 500। एग्जाम में कई बार पूछा गया है ये दोस्तों। तो ये किसके द्वारा खुलासा किया गया? Iran revolution guard corps IRGC द्वारा किया गया। और इस मिसाइल का नाम क्या है? तो राड 500 है, याद रखिएगा। इसकी मारक क्षमता है 500 किलोमीटर, याद रखिएगा। अगर मैं रावण की बात करूं तो रावण जो मिसाइल है वो श्रीलंका ने लॉन्च लॉन्च की थी 2019 में, याद रखिएगा। और हाल ही में राड करी है तो दोस्तों वो राड 500 तो ये की है ईरान ने, याद रखिएगा। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो दोस्तों ये थे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि previous year question current affair में पूछे गए हैं। आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को प्लीज़ लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। बहुत बहुत धन्यवाद।